Hi friends, welcome to Dev's Kitchen. आज बनाएंगे बिना अंडे के बेकरी बिस्किट्स, वो भी छह टाइप के एक ही रेसिपी से। इन्हें हम दो तरीके से बेक करेंगे। एक तरीका होगा गैस पर और दूसरा ओवन में। छह टाइप के बेकरी बिस्किट्स कौन से कौन से होंगे? तो एक होगा प्लेन वैनिला, दूसरा टाइप होगा Tuty fruity, तीसरा होगा डबल लेयर बिस्किट्स, चौथा जैम बिस्किट्स और पांचवा होगा चॉकलेट आलमंड बिस्किट्स और छठवां होगा अंजीर pista biscuits. डिटेल में रेसिपी शेयर करूंगा विद परफेक्ट मेजरमेंट्स। ऐसे ही परफेक्ट बनेंगे हमारे बिस्किट्स। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रिटर्न रेसिपीज दूंगा। मेरी रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया होगा Dev's Kitchen को तो प्लीज़ कीजिए। मेजरमेंट्स मैं आपको वेइंग स्केल में भी दूंगा और कप में भी दूंगा। सबसे पहले दो कप मैदा हम छान के लेंगे, जिसका वज़न होगा 240 ग्राम। इस रेसिपी में वनीला Custard powder यूज़ करते हैं, जिससे बहुत ही बेहतरीन येलो कलर बिस्किट्स को मिलता है। मैदे के ऊपर आधा कप Custard powder छान के लेंगे, जिसका वज़न होगा 60 ग्राम। ये देखिए, वेइंग स्केल पर आपको दिख रहा है मैदे का और Custard powder का दोनों का मिलके वज़न हो रहा है 300 ग्राम। अब दूसरे बाउल में 250 ग्राम Butter लेंगे। वैसे तो इसके लिए बेकरी में मार्जरीन का इस्तेमाल होता है, लेकिन हम घर पर बना रहे तो Butter का ही इस्तेमाल करेंगे। अब इसके अंदर छान के डालेंगे मिक्सर में पीसी हुई शक्कर, एक कप डालेंगे, जिसका वज़न होगा 150 ग्राम। आइसिंग शुगर भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको एकदम आसान तरीका बता रहा हूँ। अब सबसे पहले Butter और ये जो पीसी हुई शक्कर है ये मिला लेंगे इस तरह से। और Butter room temperature में होना चाहिए फ्रेंड्स, ज़्यादा हार्ड नहीं होना चाहिए और एकदम सॉफ्ट भी नहीं होना चाहिए। अब Butter को हमें क्रीम करना है। क्रीम मतलब इसे फेंटना है हमें, इसे क्रीमिंग कहते हैं। तो घर पर ब्लेंडर होगा, हैंड ब्लेंडर, तो उसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं, लेकिन सबके पास नहीं होता है ब्लेंडर। इसके लिए मैं भी Whisk का इस्तेमाल करके इसे क्रीमिंग करूँगा। ये स्टेप बहुत ज़रूरी है फ्रेंड्स। Butter को हमें लाइट एंड फ्लफ़ी करना है, तो इसे इस तरह से आप जब मिलाते जाएंगे, इसे Whisk करते जाएंगे, तो आप देखेंगे कलर चेंज हुआ है, वाइट कलर हुआ है। मैंने इसे 10 मिनट फेंट लिया है। अब इसके अंदर मैदा और जो Custard powder है वो मिलाकर इसके अंदर थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में डालना है, बैचेस में, एक साथ नहीं डालना है फ्रेंड्स। और इस तरह से फोल्ड करते जाना है हमें। ये देखिए, ये जैसा स्पैचुला से मैं फोल्ड कर रहा हूँ उस तरह से फोल्ड करते जाना है और थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी मैदा और Custard powder मिलाते जाना है। ये देखिए, इसके अंदर मैंने लास्ट बैच Custard powder और मैदे की डाल दी है और इसे मैंने फोल्ड कर लिया है। इसके अंदर डाल देंगे one four teaspoon vanilla essence. ये मैंने सॉल्टेड Butter यूज़ किया है। अगर अनसॉल्टेड Butter आप यूज़ कर रहे हो तो इसमें दो पिंच नमक भी ज़रूर डालना। बहुत ज़्यादा इसे मिलाना नहीं है, चलाना नहीं है, इसे जस्ट मिक्स होने चाहिए सब Ingredients. और मिलाने के बाद ये जो मिक्सचर है इसे मैं छः पार्ट्स में डिवाइड कर रहा हूँ। छः टाइप्स के बिस्किट बना रहे हैं ना, इसके लिए। पहले बाउल में मैंने डाल दिया डेढ़ टेबल स्पून कटा हुआ अंजीर और डेढ़ टेबल स्पून कटा हुआ पिस्ता। दूसरे बाउल में दो टेबल स्पून Tuty fruity और एक टेबल स्पून बारीक कटा हुआ बादाम। तीसरे बाउल में अनस्वीटेंड कोको पाउडर एक टेबल स्पून और चोको चिप्स एक टेबल स्पून। इसमें से चार वैरायटी जो होगी उसमें अलग अलग शेप बनाने हैं हमें और हमें फ्रिज में रखना है।
ये देखिए, ये प्लास्टिक रैप लिया है मैंने पहले रोल के लिए और इसे इस तरह से बिछा लिया है और ये Tuty fruity biscuits बनाने के लिए इसे इस तरह से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करके इसे बिछा देना है हमें इस प्लास्टिक रैप के ऊपर। अब इसे हाथ से थोड़ा प्रेस कर लेंगे और इसे रैप करेंगे और इसे स्क्वायर शेप देना है हमें। इस तरह से रैप कर लेंगे और स्क्वायर शेप देंगे। ये देखिए, इसे रख देंगे इस ट्रे के ऊपर और अब बनाएंगे दूसरा रोल। उसके लिए भी मैंने प्लास्टिक रैप है इस तरह से बिछा ली है और ये देखिए अंजीर और पिस्ता जो मैंने कट किया था इसके अंदर मैं मिक्स कर रहा हूँ। इस मिक्सचर को मैंने रख दिया है इस प्लास्टिक रैप के ऊपर। इसे हाथ से थोड़ा प्रेस करके इसे इस तरह से रेक्टेंगल शेप देना है हमें। ये देखिए, इसे फोल्ड कर लिया मैंने और इसे थोड़ा प्रेस कर लूँगा साइड से इस तरह से और ये अब रख देंगे इस ट्रे के ऊपर। है ना एकदम आसान। चलो इसी तरह से तीसरा रोल बनाएंगे। इसके लिए वापस से मैंने प्लास्टिक रैप बिछा दी है और ये चोको चिप्स और जो अनस्वीटेंड कोको पाउडर मैंने डाली थी इसके अंदर, इसे कर लेंगे मिक्स और ये मिक्सचर डाल लेंगे इस प्लास्टिक रैप के ऊपर। इसे हाथ से प्रेस करना है और इसे फोल्ड करके हमें राउंड शेप देना है इस तरह से। ये देखिए, इसे इस तरह से रोल कर लिया मैंने और साइड से पैक कर दिया है और ये रोल तैयार हुआ है हमारा और इसे रख देना है इस ट्रे के ऊपर। ये देखिए, अब चौथा जो बिस्किट होगा वो डबल लेयर बिस्किट होगा। उसके लिए मैंने ये प्लास्टिक रैप इस तरह से बिछा दी है। ये जो मिक्सचर है इसे हम दो पार्ट्स में डिवाइड करेंगे। एक थोड़ा जो मिक्सचर है रख देंगे बोल के अंदर और ये जो ज़्यादा वाला पार्ट है वो हम इस तरह से स्प्रेड कर लेंगे। इसे इस तरह से शेप देना है हाथ से प्रेस करके और ये जो बचा हुआ पार्ट है बोल में उसके अंदर कोको पाउडर डाल के इसे इस तरह से हाथ से मिक्स कर लेना है। ये जो चॉकलेट फ्लेवर्ड डो है इसके ऊपर स्प्रेड कर लेंगे हाथ से। ये देखिए, इसे इस तरह से स्प्रेड कर लिया है। ये एकदम परफेक्ट होने की ज़रूरत नहीं है, इस तरह से इसे स्प्रेड करना है और अब इसे रोल करना है हमें। इसे बहुत ही आराम से इसे इस तरह से फोल्ड करते जाइए और ये टाइट रोल होना चाहिए। इस तरह से मैंने इसे रोल कर लिया है और इसे अब शेप देंगे हम, स्क्वायर शेप देंगे दबाकर। ये देखिए इस तरह से, जैसे पहले हमने किया था वैसे ही इसे भी स्क्वायर शेप मैंने दिया है हाथ से प्रेस करके। ये देखिए, ये चार वैरायटी हमारी रेडी हो चुकी है। अब इसे रखना है हमें फ्रिज में कम से कम एक घंटे के लिए अच्छे से सेट होने के लिए। अब बाकी बचे हैं ये दो बोल्स। जैसा मैंने पहले बोला, दो तरीके से इसे बेक करेंगे, एक तो गैस पर और दूसरा तरीका होगा अवन में। गैस में बेक करने के लिए मैंने ये राउंड पैन लिया है और जो रेक्टेंगल पैन है वो हम अवन में बेक करेंगे। तो देखिए।
जो पांचवा बोल है उसमें से थोड़ा थोड़ा मिक्सचर लेके मैं इसे हाथ पर रोल कर रहा हूँ, थोड़ा सा प्रेस कर कर यहाँ पर रख रहा हूँ। ये देखिए, पांचवा जो बिस्किट है हमारा वो प्लेन वनीला बिस्किट है, तो इसके ऊपर थोड़ा सा मैं इसे फोक से प्रेस कर रहा हूँ, तो थोड़ा इस तरह से इम्प्रेशंस इसके ऊपर आ जाएंगे। तो बेक होने के बाद ये और भी खूबसूरत दिखेंगे। कलर देख रहे हो ना आप, कितना बढ़िया आया है Custard powder की वजह से, येलो कलर आया है, है ना। मार्केट में भी ऐसे ही मिलते हैं ना बिस्किट्स। अब जो छठवां बोल है उसमें से भी मैंने ये देखिए डो लिया है, उसे भी इसी तरह से राउंड शेप दिया है, मतलब हाथ पर राउंड शेप देके थोड़ा प्रेस कर लिया है। अब ये किसके लिए कर रहे हैं हम, तो हम बना रहे हैं जैम बिस्किट्स। तो जैम बिस्किट्स के लिए मैंने इसे इस तरह से शेप दिया है। अब क्या करना है, मेजरिंग स्पून से या आप अपने फिंगर से भी इसे सेंटर में दबा सकते हो इस तरह से। ये देखिए, है ना इजी। अब चाहे तो और भी इसे थोड़ा डिज़ाइन करना होगा तो टूथपिक का इस्तेमाल करके इसे इस तरह से प्रेस कर सकते हैं। ये अपने ऊपर है, मतलब अगर करना चाहे आप तो कर सकते हो, नहीं तो ऐसे भी इसे वैसे भी ये बहुत अच्छे दिखते हैं। अब इसके अंदर मैं जैम का पाइपिंग कर रहा हूँ। बिल्कुल थोड़ी क्वांटिटी में मिक्स फ्रूट जैम लिया था और उसे मैंने फेंट लिया था। पानी बिल्कुल नहीं डालना है फ्रेंड्स, जस्ट फेंट के एक पाइपिंग बैग में डालना है और इसे इस तरह से पाइप करना है। एक घंटे के बाद ये जो चारों वैरायटी वो अच्छे से सेट हो गई है, ये देखिए। और अब इसे हमें कट करके ये जो प्लेटर लिया है हमने इसके ऊपर डालना है। प्लेटर को मैंने पहले ऑयल लगा के लिया है फ्रेंड्स, हाँ। नीचे जो प्लेटर लेंगे आप, जो भी लेंगे, प्लेट लेंगे, प्लेटर लेंगे, इसके ऊपर ऑयल ज़रूर लगाइएगा या बटर पेपर भी यूज़ कर सकते हो। ये देखिए, Tuty fruity का ब्लॉक कट करके हमने इसे पीसेस में कट किया है और ये ट्रे के ऊपर लगा देंगे। अब ये चोको चिप जो रोल है उसे भी कट कर लेंगे। ये देखिए, इसका जो थिकनेस है ये एक सेंटीमीटर थिकनेस इसका है। ये भी बिस्किट्स मैं इसके ऊपर अरेंज कर रहा हूँ। ये दो जगह पर हम इसे अरेंज कर रहे हैं, तो एक राउंड ट्रे में और एक रेक्टेंगल ट्रे में। राउंड ट्रे हमें पैन में बेक करना है। ये देखिए, ये है अंजीर और पिस्ता। ये देखिए कितना बढ़िया शेप दिख रहा है, है ना, रेक्टेंगल शेप है। इसे भी अब ट्रे के ऊपर अरेंज कर लेंगे। डबल लेयर वाला हमारा जो बिस्किट का रोल है उसे भी मैंने कट कर लिया है इस तरह से। बहुत ही केयरफुली कट करना है, एक सेंटीमीटर इसका थिकनेस होना चाहिए। ये देखिए कितना खूबसूरत दिख रहा है। इसे भी हम दोनों ट्रे के ऊपर अरेंज कर लेंगे। चॉकलेट cookies जो है उसके ऊपर बारीक कटे हुए बादाम हमें डालने हैं इस तरह से। बेक होने के बाद ये बहुत अच्छे लगते हैं। इस पैन में मैंने नमक डाला है बेस में और इसे गर्म करने के लिए रखा है लो फ्लेम पर 10 मिनट के लिए। मतलब प्री हीट जैसा हम अवन करते हैं वैसे ही पैन मैंने गर्म किया है। इसके अंदर ये डाल दिया है ट्रे cookies वाला और इसके ऊपर थोड़ा पानी छिड़का है मैंने और फिर इसे बंद किया है। पानी छिड़कने से बिस्किट और फूलने में मदद मिलती है। अब इसे बिल्कुल स्लो फ्लेम पे इसे पकाना है 18 से 20 मिनट के लिए। बिल्कुल स्लो फ्लेम रहना बहुत ज़रूरी है फ्रेंड्स, नहीं तो बिस्किट जल सकते हैं।
ये देखिए, इसे मैंने 20 मिनट के लिए पकाया है और बहुत बढ़िया बन चुके हैं बिस्किट। ठंडा होने के बाद इसका टेक्सचर देखिए फ्रेंड्स, इसका जो बेस है कितने अच्छे से पक चुका है और कितना बढ़िया कलर आया हुआ है। ये देखिए, हमें यही कलर चाहिए, यही प्रोडक्ट चाहिए। तो देखिए, आप बिना ओवन के भी ये बिस्किट बहुत अच्छे बनते हैं। अब अवन में पकाएंगे तो अवन में मैंने 150 डिग्रीज़ पर इसे रखा है प्रीहीट करने के लिए 10 मिनट के लिए। अब ये ट्रे के ऊपर भी मैंने पानी छिड़क दिया है सब बिस्किट्स के ऊपर और इसे हम बेक करेंगे 150 डिग्रीज़ पर 13 से 15 मिनट के लिए। 13 मिनट के बाद एक बार चेक कर लेना फ्रेंड्स, मतलब ओवर कुकिंग नहीं होनी चाहिए इसके लिए। ये देखिए फ्रेंड्स, कितने अच्छे से बेक हो चुके हैं ये बिस्किट्स। कलर भी देखिए कितना परफेक्ट है, है ना। अब इसे पूरी तरह से ठंडा करना है और तुरंत एयर टाइट कंटेनर में इसे शिफ्ट करना है। ज़्यादा टाइम इसे बाहर रखेंगे तो इसका क्रिस्पीनेस चला जाएगा। बिल्कुल टेस्टी और हेल्दी छः टाइप के बिस्किट्स हमने बनाए एक ही डो से। बहुत ही आसानी से इसे आप घर पर बनाइए। ये घर पे बनाने से आपको ज़्यादा टेस्टी, ज़्यादा हेल्दी, एकदम फ्रेश और कई गुना सस्ता, ये सब बेनिफिट्स मिलेंगे। ये वीडियो अगर अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक कीजिए, कमेंट करके मुझे बताइए और Dev's Kitchen को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो वो भी प्लीज़ कीजिए।